नमस्कारे जुकेसन इंडिया पर आपका एक बार फिर से स्वागत है अभी हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं UPSSCPET के एड्मिट कार्ड के बारे में आपको इस वीडियो में बताएंगे कि किस परकार से आपको UPSSCPET का एड्मिट कार्ड डाउनलोड करना है पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में स्टेप बाई स्टेप दिखाई जाएगी इसलिए आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा जरूर देखेगा लेकिन उससे पहले आपसे छोटी से रिक्वेस्ट है आप इस वीडियो को लाइक और सेर कर दे और साथ ही ऐसे ही वीडियो देखने के लिए बिना किसी देरी के चैनल को भी सब्सक्राब करके बैल आइकन को दबा दे अब आईए वीडियो में हम आगे बढ़ते हैं और आपको बताते हैं कि किस परकार से आपको UPSSCPET का Admit Card डाउनलोड करना है तो आपको बताते हैं Admit Card डाउनलोड करने के लिए आपको Google Chrome या अन्ने कोई भी ब्रॉजर ओपन कर लेना है और यहाँ पर आपको सर्च करना है azukationindialio.com आपको क्या सर्च करना है तो आपको सर्च करना है azukationindialio.com Google में सर्च करते हैं आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक पे जाएगा यहाँ पर जो सबसे उपर website आपको देखने को मिल रही है इस website को आपको open कर लेना है website कुछ इस प्रकार से आपके सामने open हो जाएगी यहाँ पर जैसे आप थोड़ा सा नीचे की और आएंगे तो देख पाएंगे UPSSCPET Admit Card 2023 आपको इस link पर क्लिक करना है और इस post को open कर लेना है post आपके सामने कुछ इस प्रकार से open हो जाएगी यहाँ पर जब आप नीचे की और स्क्रॉल करेंगे तो आप देख पाएंगे UPSSCPET Admit Card 2023 आपको क्या करना है आपको इस direct link पर क्लिक करना है जैसे ही दोस्तों आप direct link पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से एक page पुनोगा यहाँ पर सबसे पहले आपको अपने registration number फिल करने है उसके बाद यहाँ date of birth के अंदर आप क्या करेंगे अपनी date of birth को फिल कर देंगे जो भी आपकी date of birth है उस date of birth को यहाँ से आप फिल कर देंगे date of birth फिल करने के बाद आपको gender के अंदर अपना gender select कर लेना है उसके बाद verification code जो की यहाँ पर box में side में आपको देखने को मिल रहा है उसे as it is box के अंदर fill कर देना है और download admit card पर click करना है download admit card पर click करते ही कुछ इस प्रकार से आपके सामने आपका admit card open हो जाएगा यहाँ पर आपको जो है center का address और examination date देखने को मिल जाएगी इसके साथ यह आपको बता दे इस admit card को download करने के लिए आपको click here to print पर click करना है उसके बाद आपके phone या computer में यह admit card download हो जाएगा जिसका आपको print out निकाल लेना है यह थी पूरी जानकारी UPSSCPET के admit card को लेकर वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो का आप लाइक और से रवस्य करेगा और साथ ही ऐसे वीडियो देखने के लिए बिना किसी देरी के channel को भी subscribe करके bell icon को दबा दिचेगा मिलते हैं हम सब्सक्राइब वीडियो में किस देने जानकारी के साथ अब तक के लिए धन्यवाद